हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कोई भी महिला की बच्चादानी कमजोर रहती है या खराब होने लगती है तो उसके क्या-क्या लक्षण रहते हैं, इसी के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें। तो आइए हम बात करते हैं कि जब कोई भी महिला का uterus Kharab होने लगता है या वो बहुत ही ज्यादा कमजोर रहता है तो हमें ऐसे कौन से लक्षण आते हैं जिससे कि हम ये समझ पाए कि क्या मेरी बच्चेदानी कमजोर हो रही है या फिर ये खराब होने के शुरुआती लक्षण है। तो जब भी कोई महिला की uterus वीक होने लगती है या कमजोर होने लगती है तो उसको सबसे पहले तो गर्भधारण नहीं होता है, यानी कि महिला प्रेग्नेंट नहीं हो पाती है। महिला के पीरियड जल्दी जल्दी आने लगते हैं, यानी कि महीने में दो बार या तीन बार पीरियड आने लगते हैं। मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि अगर आपका पीरियड पहली बार या दूसरी बार महीने में दो बार आया तो आपकी बच्चेदानी खराब है, ऐसा नहीं। पर आपका पीरियड अगर साल भर, छह महीने या दो साल से कंटिन्यू महीने में दो बार आ रहा, तो ये एक लक्षण रहता है कि कहीं आपकी बच्चेदानी के खराब होने के शुरुआती लक्षण तो नहीं है। इसके बाद में जिन महिलाओं को हेवी पीरियड्स होते हैं, यानी कि पीरियड बहुत ही ज्यादा हेवी होते हैं, जैसे कई सारी महिलाओं के पीरियड एकदम लाइट होते हैं, किसी के मीडियम होते हैं और किसी के बहुत ही ज्यादा हेवी होते हैं। महिला ये कंप्लेंट करती है, मैडम पीरियड आता है तो इतना ब्लड जाता है कि हम सहन नहीं कर पाते, मतलब दिन में दस बार या सात बार या आठ बार चेंज करना पड़ता है। तो अगर आपके भी साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम है और आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको जल्दी से डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए। डॉक्टर ये पता लगाएंगे कि आपको ये समस्या किस वजह से हो रही है, क्योंकि पीरियड्स में हेवी ब्लीडिंग होने के भी कई सारे कारण रहते हैं, जैसे पीआईडी हो गया, एडिनोमायोसिस हो गया। इन कंडीशंस में पीरियड्स बहुत हेवी होते हैं एंड पेनफुल होते हैं, बहुत ही ज्यादा पेट में दर्द होता है। तो अगर आपको ऐसा कोई इश्यू आ रहा है तो आपको अपने नियरेस्ट गायनिक से कंसल्ट करना चाहिए और उसका समाधान के लिए आपको इलाज लेना चाहिए। और इसके बाद में जिन महिलाओं को बार-बार यूटीआई हो जाता है, यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाता है, कई बार महिलाओं को बहुत ही गंदी स्मेल आती है, यानी कि जब हम वॉशरूम करने जाते हैं तो अलग-अलग कलर के डिस्चार्ज होते हैं, कभी हरा हो रहा है, कभी पीला हो रहा है, कभी भूरा हो रहा है, कभी नीला हो रहा है, इस तरह के डिस्चार्ज आते हैं। यानी कि जो सफेद पानी आता है उसका कलर दूसरे कलर में कन्वर्ट हो जाता है, कभी ब्राउनिश आ रहा है, कभी येलो आ रहा है, कभी पिंक आ रहा है, है ना, कभी ग्रीन आ रहा है। अगर इस तरह के डिस्चार्ज आपको आते हैं तो भी इमीडिएट डॉक्टर से आपको ट्रीटमेंट लेना चाहिए, क्योंकि ये एक इन्फेक्शन का कारण होता है जिसकी की वजह से अगर मान लो कई सारी महिलाओं को व्हाइट डिस्चार्ज आता है और वो समय रहते इलाज नहीं करवाती है, तो फिर क्या होता है कि महिला को बहुत ज्यादा कमर दर्द होती है, बहुत ज्यादा कमजोरी फील होती है, क्योंकि इन्फेक्शन है। इन्फेक्शन के कारण अगर आप इलाज नहीं लोगे तो आपकी बॉडी सूखने लगेगी और कमजोरी आने लगेगी एंड साथ में आपको कैल्शियम डेफिशिएंसी भी होने लगती है, जिससे कि महिलाएं बोलती है मैडम सुबह उठते तो हाथ पैर इतने ज्यादा अकड़ जाते, कमर इतनी ज्यादा अकड़ती कि हम झाड़ू नहीं लगा पाते। तो इस तरह की कई सारी समस्याएं आपको होने लगती है। इसके बाद में जैसे कोई महिला के हार्मोन इनबैलेंस हो रहे और वो काफी लंबे समय से ऐसी प्रॉब्लम है महिला को कि पीरियड टाइम पे नहीं आ रहा, पीरियड बहुत ज्यादा डिले होके आ रहा, जब पीरियड आता है तो फिर वो बंद नहीं होता है, पीरियड में बहुत हेवी ब्लीडिंग होती है। और इसके बाद में पेड़ों वाला एरिया रहता है, बच्चादानी जहाँ रहती है नाभि के नीचे, वहाँ एनी टाइम आपको पेन बना रहता है, या कई बार सिर्फ पीरियड के दरमियान पेन होता है, जैसे पीरियड खत्म होते पेन खत्म हो जाता है आपका, या जब हम कोई हेवी वर्कआउट कर लेते हैं तो पेन होने लगता है। कई बार हम फ्रेश होने जाते हैं तब हमें आ, काफी ज्यादा दर्द होता है। कई महिलाओं को इंटरकोर्स के टाइम दर्द होता है, यानी कि जब संबंध बनाते हैं तब बहुत ज्यादा पेन होता है, अनकंट्रोल पेन होने लगता है। तो ऐसे में ये सारे जो लक्षण है ये इंडिकेट करते हैं कि कहीं ना कहीं आपकी बच्चेदानी में कोई ना कोई खराबी है और आप कई बार ट्राई कर चुके हो कंसीव करने के लिए, यानी कि प्रेग्नेंट होने के लिए, आपके दिन भी बढ़ जाते हैं और थोड़े दिन बाद आपका पीरियड आ जाता है। या कई बार महिलाओं ने गर्भ धारण कर लिया, दो तीन चार महीने में जाके बच्चे खराब हो जाते हैं। तो ये सब खराब बच्चेदानी के लक्षण रहते हैं। अगर आपके साथ भी इन सब में से कोई ना कोई प्रॉब्लम आ रही है तो फिर आपको ऐसी कंडीशन में डॉक्टर की सलाह से इलाज लेना चाहिए, जिससे कि आपको जो समस्या है उससे आप बच सके। क्योंकि कई बार ये सब प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो फिर हमें ऐसी कंडीशन में बच्चादानी को रिमूव करना पड़ता है। पर मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि हर एक महिला का ऐसा होता है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा पैंतीस साल या चालीस साल के बाद में महिला हिस्टेरेक्टोमी करवा लेती है। तो हिस्टेरेक्टोमी होने का यही रीजन रहता है कि आपके बच्चादानी में ऐसी कोई समस्या हो रही जो दवाइयों से सोल्व नहीं हो पा रही, जिसके कारण डॉक्टर उसको हटा देते हैं। और वो हटाने का भी यही कारण रहता है कि आपकी फैमिली कंप्लीट है, आगे आपको गर्भ धारण नहीं करना है और कोई ऐसी बीमारी है जो दवाइयों से कंट्रोल नहीं हो पा रही है तो फिर उसको हटाना ही एक ऑप्शन रहता है। अब अगर ऐसी कंडीशन में हम क्या करें, इलाज में हम क्या कर सकते हैं?
वैसे तो हमें डॉक्टर के पास जाना ही है, पर कई बार ऐसा होता है कि अभी हमारी फैमिली में कोई प्रॉब्लम चल रही, हम नहीं जा सकते हैं, एक आध महीने बाद हम डॉक्टर के पास में जाएंगे। तो ऐसी कंडीशन में आपको एक तो हल्दी का दूध डेली पीना है, यानी कि एक ग्लास दूध में आधी चम्मच हल्दी डाल के उसको अच्छा पका लेना है। उसमें थोड़ी मात्रा में आप अदरक भी डाल सकते हो, चीनी आपको नहीं डालना है। तो अभी ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे, तो एक तो हल्दी का दूध आपको डेली रात में पी के सोना है। हल्दी में ऐसे गुण रहते हैं जो कि हमारी बच्चेदानी में सूजन है, खराबी है, उसको कंट्रोल करने में मदद करती है। इसके बाद में आप दूध पियेंगे तो आपको कैल्शियम की कमी नहीं होगी, क्योंकि उम्र जैसे जैसे बढ़ती है वैसे हमारी बॉडी में कैल्शियम की कमी होने लगती है। अब ऐसी कंडीशन में हम क्या करें, तो ऐसी परिस्थिति में आपको जो एम टू टोन सिरप आती है चरक फार्मा की, वो सिरप लेना है और आपको दो चम्मच सुबह और दो चम्मच शाम को खाने के बाद में कम से कम तीन महीने कंटिन्यू पीना है। और अगर आपको बहुत ही ज़्यादा कमजोरी लगती है, ऐसा लगता है मेरे शरीर में जान नहीं है, या थोड़ा काम करने पे हम थक जाते हैं, हाथ पैरों में बावटे आने लगते हैं, यानी कि टेढ़ी मेढ़ी होने लगती है उंगलियां, जैसे हम जमीन पे बैठते हैं पालकी लगा के, तो पैर में बहुत ज़्यादा झिनझिनी आने लगती है। अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है तो साथ में आपको एक रूबी रेड की टेबलेट पर डे, एक टेबलेट सुबह खाने के बाद में तीन महीने तक आप इसको भी ले सकते हैं। जो हमारी एम्टोटोन सिरप है वो हार्मोन को बैलेंस करती है। बच्चेदानी में जो भी खराबी है, चाहे आपको सूजन आ रही है, चाहे आपको सफ़ेद पानी की प्रॉब्लम है, धात की प्रॉब्लम है, पीरियड बार बार आ रहे हैं, लेट आ रहे हैं, जल्दी आ रहे हैं, इन सभी बीमारियों में एम्टोटोन सिरप का बहुत ही अच्छा रोल होता है। इसके बाद में जो आपको कमजोरी आ रही है, खून की कमी हो रही है, वो जो रूबी रेड टेबलेट आप लेंगे तो इससे आपके खून की कमी भी दूर होगी, विटामिन डेफिशिएंसी हो रही थी वो ठीक हो जाएगी, उसकी पूर्ति हो जाएगी, तो आप काफी बेटर फील करेंगे। और जब भी आपको टाइम मिलता है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। धन्यवाद।